सभापती महोद हैं किशानों की उपज की आप ना अधिक कीमत देशक्ते हैं ना अधिक उपजाने के लिए जो साधन देश में उपलब्द हैं उनकी तरफ आपका ध्यान जा रहा है जो कुछ आप कर रहे हैं उससे कोई अच्छा भविश्य नजर नहीं आ रहा है मैं यही कहना चाहता हूँ की आप देखें की आपके कारकरम में कहां तुटी हैं कहां कमी हैं आपने कर लगा रखे हैं आपने जो कर लगाए हैं वे तो लगाए ही हैं हमारे प्रदेश में तो जमीन पर 25 प्रतिशत जादा कर भी लगा दिया गया है इतना बोज अगर किसान पर होगा तो उसकी कमर तूट जाएगे वह पहले से तूटी जा रही है लेकिन वे इन कारों को देने के लिए भी तयार है यदि आप उस तरह के साधन उन किसानों के लिए तयार करें हमारे उत्रप्रदेश के कुछ जिले हैं पूर्वी जिले हैं जहां पर बहुत बुरी इस्थती है हमारे सदन के एक सदश्य ने रो रो कर आपको यह बताया था कि वहाँ लोगों को दो रुपए मजदूरी में मिलता है इतनी ही एक दिन की उनकी मजदूरी है सरकार ने एक आयो की नियुक्ति की थी ताकि वहाँ पर कुछ बिकास के कारें किये जाएं बह योजना भी अब खटाई में पड़ गई है आपका ध्यान इन समस्त चीजों की और कैसे दिलाया जाएं कैसे आपका ध्यान इन सभी कटनाईयों की और अकरसित किया जाएं समझ में नहीं आता है यातायात के शादनो की इस्ताती यहां है कि ट्रैनों में दूसरे दर्जे में भीड़ भाड का कोई ठीकाना नहीं है उसकी कोई सीमा नहीं है हर रोज ऐसा मालूम पड़ता है कि कोई मेला चल रहा है आपके पास अच्छे इंजन है अच्छे गती वाले इंजन है लाइन भी अच्छी है तो क्यों नहीं दूसरे दर्जे के अधिक डिब्बे लगाए जाते हैं लोगों को कुछ सुबिधा मिल जाए वह काम नहीं किया जा रहा है आपको किसान की देहात में रहने वाले आदमी की मजदूर की परिवाह नहीं है जो समस्त कटनाईयों को जिलता है आपके सारे कारे करम को पूरा करने की उसमें कहां से सक्ती आएगी कैसे वे अधिक अन उपजा कर आपको दे सकेंगे आप इन सब पर सोच विचार करें आपने बड़े बड़े फार्म बना दिये हैं क्या उन्हें आपके फार्म से कोई लाब मिल रहा है सवापती महोद हैं सरकार ने कई करशी फार्म खोले हैं क्या ये फार्म घाटे में नहीं चल रहे हैं अगर सारे खर्च जोड़ दिये जाएं बड़े बड़े अधिकारियों के बेतन जोड़ दिये जाएं तो पता चलेगा कि सारे ये प्रशी फार्म घाटे में चल रहे हैं क्या इसी तरह से आप सारे के शानों को घाटे पर खिती करने के लिए मजबूर करेंगे जस छेतर से मैं आता हूं वहां एक पुल बना है मैंने दस वर्श तक अपनी बिदान सवा में इस पुल के लिए कोसिस की है जिस दिन से मैं यहां आया हुँ वराबर उसकी चर्चा करता आ रहा हुँ बराबर कोसिस कर रहा हुँ मैं कहता हूँ कि गंगा पर वह पुल वने उस पुल को वनाने का आश्वाशन भी मिला था एक प्रासन के लिखेत उत्तर में यह जबाब दिया गया था यह कहा गया था स्टॉप